नमस्कार दोस्तों, मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर आपके अपने ही YouTube channel passport helpline पे, जहां पे आपको passport application, documentation, police verification समेत अलग अलग कंट्रीज़ के वीज़ा और वहां बहुत सारी जॉब्स के बारे में प्रॉपर रूप से इंफॉर्मेशन दी जाती है। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, वैसे बहुत लोगों का ये मन में प्रश्न होता है, बहुत सारे लोग का ये सवाल होता है कि sir as a address proof जब भी हम अपना फ्रेश passport के लिए अप्लाई करते हैं, जब भी हमें नया passport बनवाना होता है, तो उस वक्त जो हम अपना एड्रेस प्रूफ के तौर पे जो Bank Passbook जो देना होता है वो कितना पुराना होना चाहिए। हमने अभी कुछ दिनों पहले ही, मतलब कि 10 दिन पहले, 15 दिन पहले ही अपना बैंक अकाउंट ओपन करवाया है, तो क्या उस पासबुक को एज ए एड्रेस प्रूफ हम यूज कर सकते हैं क्या नहीं। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं कि आप Bank Passbook जो कि आपको हर एक सेविंग्स अकाउंट के ऊपर एक दिया जाता है, इसको आप किस तरीके से जो है एज ए एड्रेस प्रूफ के तौर पे आप एविडेंस वहां पे डॉक्यूमेंट के तौर पे आप दे सकते हैं ड्यूरिंग योर passport अपॉइंटमेंट। दोस्तों, as per the passport rule आपका जो बैंक, जो भी बैंक्स होते हैं जो आपको एक पासबुक इशू करता है जिसके ऊपर आपका फोटो के साथ साथ आपका नाम, आपका फादर नेम के साथ आपका एड्रेस भी वहां पे मेंशन होता है, ठीक है। तो इसको एज पर द लॉ आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं अपने एड्रेस प्रूफ के लिए, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपके पासबुक पे जो पहला पेज होता है, जैसा कि आप इस वक्त आप मेरे हाथ में देख रहे होंगे, ये है मेरा केनरा बैंक का पासबुक। तो दोस्तों, इसका जो पहला पेज होता है वहाँ पे जहाँ पे आपके डिटेल्स होते हैं, आपका नाम होता है, वहाँ पे दोस्तों आपका फ़ोटो होना बेहद ज़रूरी है। तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे कि आप या तो ब्रांच जाकर अपना वहाँ पे फ़ोटो के फ़ोटो लगाकर वहाँ पे आप स्टैंपिंग करवा लें, ठीक है। अगर आपका पहले से फ़ोटो लगा हुआ है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन नॉर्मली बहुत सारे ऐसे बैंक हैं जो बिना फ़ोटो लगाए ही ऐसे ही पासबुक दे देते हैं। तो पहला आपको मेक श्योर ये करना है कि आपका जो पासबुक है उसका जो फर्स्ट पेज है उसके ऊपर आपका फोटोग्राफ होना passport साइज का बेहद ज़रूरी है, और उस पर भी क्रॉस स्टैंपिंग होनी चाहिए। क्रॉस स्टैंपिंग मतलब ये कि एक ऐसा मुहर जो कि आधा फोटो पे हो और आधा पासबुक के पेज पे हो, ताकि ये पता चल जाए कि बिल्कुल एक्यूरेट वही फोटो है जिसके नाम से जो है सेविंग्स अकाउंट है इस बैंक में, ठीक है। साथ ही साथ आप मेक श्योर कर लेंगे कि आपके पासबुक पे फर्स्ट पेज पे आपका नाम का जो स्पेलिंग है बिल्कुल सही है, क्योंकि मैक्सिमम जो है काफ़ी बार ऐसा होता है कि बैंक वाले मिस्टेक कर देते हैं। उसके बाद जो है आपका फादर नेम वहाँ पे होना बेहद ज़रूरी है, वो तो ऑफकोर्स रहता ही रहता है। उसके बाद आप एड्रेस को भी अच्छे से चेक कर लेंगे with your area pin code, वहाँ पे आपका पिन कोड भी होना बेहद ज़रूरी है। तो ये हो गया पहला क्राइटेरिया कि आपके पासबुक पे आपके क्या क्या इन्फॉर्मेशन होने चाहिए जिसका इस्तेमाल आप एज अ passport के एड्रेस प्रूफ के तौर पे कर सकते हैं। उसके बाद दूसरा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हमारा जो पासबुक है वो कितना पुराना होना चाहिए। तो दोस्तों आपको यहाँ पे बता दूं कि आपका पासबुक जो है एटलीस्ट तीन मंथ से ऊपर का होना चाहिए, तभी आप इसको एज ए एड्रेस प्रूफ इस्तेमाल कर सकते हैं। बिल्कुल नया और बिल्कुल फ्रेश जो आपका पासबुक है आप इसको इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, वहाँ पे ये एक्सेप्टेड नहीं होगा, ठीक है। तो आपको मेक श्योर करना है कि आपका जो खाता है, पासबुक से मतलब नहीं है कि पासबुक बिल्कुल नया है तो नहीं चलेगा, आपका जो बैंक अकाउंट है ना वो तीन महीने से पुराना होना चाहिए। और ये आइडेंटिफाई होता है आपके पासबुक के पहले पेज पे, जहां पे आपके अकाउंट का डेट ओपेंड ऑन वहां पे मेंशन रहता है, ठीक है। तो वहां से ये पता चल जाता है कि आपका खाता कितना पुराना है, ठीक है। तो अगर आपका बैंक अकाउंट तीन महीने से ऊपर पुराना है तो जो है आप तभी आप अपने इस पासबुक को इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये ज़रूरी नहीं है कि आपका पासबुक जो है बिल्कुल अप टू डेट होना चाहिए, अपडेटेड होना चाहिए, इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। अंदर के जो पेजेस हैं उसको नॉर्मली चेक नहीं किए जाते हैं। फिर भी मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि जब भी आप passport अपॉइंटमेंट के लिए जाएं तो अपने पासबुक को एक बार अपडेट जरूर करवा लें, इससे आपको एक एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाएगा। आपका एक स्ट्रॉन्ग डॉक्यूमेंट के तौर पे आपका पासबुक यहाँ पे एक्सेप्ट हो जाएगा। मे भी शायद कहीं कहीं ऐसा अपॉइंटमेंट सेंटर पे होता है कि वहाँ पे आपको ये बोला जाएगा कि आपका पासबुक अपडेट नहीं है, अपडेट करवा के आओ, तो वहाँ पे आपको क्या है कि फालतू भाग दौड़ करना पड़ सकता है। ऐसे में आपको दो बातें हमेशा ध्यान रखनी चाहिए, ठीक है। पहला कि आपका फोटो उसके ऊपर मेंशन हो, दूसरा कि आपका जो बैंक अकाउंट है वो तीन महीने से ज़्यादा का होना चाहिए, और इसके साथ साथ जो आपका पासबुक है वो पूरी तरीके से जो है अपडेटेड हो तो काफ़ी अच्छा है। सो दोस्तों ये था पासबुक को एज ए एड्रेस प्रूफ इस्तेमाल करने का पूरा तरीका, और बिना किसी आपको परेशानी के आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप इन टिप्स को फॉलो करते हैं तो। सो गाइज I hope इस वीडियो से आपको इन्फॉर्मेशन मिल चुका होगा कि किस तरीके से जो है आपको अपने बैंक के पासबुक को इस्तेमाल करना है प्रूफ ऑफ एड्रेस के तौर पे during fresh passport of application. और गाइज अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए ना, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिएगा ताकि अगली बार जब मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो लेकर आऊँ तो आप उसे मिस ना कर सकें। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। जय हिंद।